हेलो दोस्तो कैसे हो आप लोग आपके शनल में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज मेरे पास आगे है टाई और टाई मेरे पास पहले से ही थी काफी सारी और मैंने सुचा चलो टाई पहन के वीडियो बनाते हैं तो सबसे पहले टाई कैसे बानते हैं बहुत जादा दिक् और इस पर आपका rejection पक्का है तो pharma industry यानि medical industry चाहे device हो चाहे दवाई हो चाहे doctor से meeting हो आपको हमेशा tie लगा के रखना है और मेरा भी experience है फार्मा में तो मैंने भी काफी time tie लगाई है आज करी मैं नहीं लगा था क्योंकि मैं FMCG sector में हूँ और यहाँ पर कोई जरूरी नहीं माना जाता तो tie लगाना tie आप job के दोरान भी लगा सकते हैं school college में जाते हैं तब भी लगाते हैं किसी साधी function में जाते हैं तब भी लगाते हैं बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाती है तो यह tie यहाँ पर मैंने बांध रखी है और इसको मैं आपके साबने ही खोल देता हूँ और आपको बताता हूँ कि आपको किस तरह से tie बांधना है tie बांधने के बहुत सारे तरीके हैं दोस्तों एक trick नहीं है कम से कम 10-12-20 यह tricks है लेकिन यहाँ पर मैं बहुत simple से tricks बताऊँगा जिससे आप अगर पहली बार tie लगा रहे हैं तो आसानी से लगा पाएंगे तो यह बहुत important था क्योंकि अगर आप job में हैं या किसी business में हैं तो आपको tie पहनना जरूर आना चाहिए और मुझे लगा कि मेरे जो subscriber हैं उनको ये video पसंद आईगी इसलिए मैं आपको बताने जा रहा हूँ चलिए दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो ये हो गई tie यहाँ पर और अगर आप tie खरीद रहे हैं तो अच्छी tie की ये पहचान होती है कि वो काफी जादा long होती है यानि उसका जो पतला वाला पार्ट होता है वो काफी जादा long होता है यही एक अच्छी tie की पहचान होती है और tie आपको different different color में different different rate में मिल जाएगी आप देख लिजिए कि आपको किस cert के साथ किस चीज के साथ पहनना है कौन सी आपके उपर suit करती है यह आप देख सकते है तो यहाँ पर यह tie बिल्कुल सही है और tie में अच्छी tie में यह पीछे की तरफ यह भी आता है जिसमें हम बाद में इसको डालेंगे वो आप देखेंगे और सिलाई काफी अच्छी होती है अच्छी tie की यही पहचान होती है थोड़ी सी बारी होती है और थोड़ी सा उसका जो कपरा है वो हवा में उड़ता नहीं है सुरू सुरू में मैंने काफी सारी नई और बहुत सासी शैल लिए थी जब इमाँ से लगाता था तो वो उड़ के यहाँ यहाँ उड़ती रहती थी ऐसे बहुत अजीब लगता है, बहुत हलकी हवा में भी होड़ती रहती थी, फिर उसके बाद मुझे, मैंने देखा मेरे सीनियर काफी अच्छी किसम की टाई इस्तमाल कर रहे हैं, और मुझे भी मीटिंग में कैई बार इनाम में टाई मिली, मैंने उसकी क्वालिटी देखी, तो मुझे लगा या टाई में थोड़ी से पैसे खर्च करने चाहिए, तो चलिए, सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले दोस्तों, आपको ऐसे करना है, मफलर पहनते हैं ना, मफलर पहन के ऐसे कर लेना है, ठीक है, और टाई का जो लंबा वाला पार्ट है, ये मोटा क्योंकि टाई जब बंदेगी तो बिल्कुल इत्ती से हो जाएगी और फिर आपको बहुत ज्यादा दिक्कत होने वाली है तो यहां पर इस पार्ट को रखेंगे लंबा इसको हमें लेना है छोटा चाहें टाई कितनी वड़ी हो हमें इसको छोटा लेना है यहां लेना है समझ यह हथेली की बराबर लेना इसे हमें अगर यहां पर यह ऐसे बनाते हैं तो हथेली की बराबर आना चाहिए यह आप ध्यान लखिएगा इसके बाद यह टाई आप आजाम से बांद सकते हैं तो इसको यह करना है सबसे पहले यह देखिए यह बड़ा वाला जो पार्ट है यह हमेशा उपर रहेगा और यह छोटा वाला पार्ट है वो हमेशा नीचे रहेगा और टाई यह जो है यह बिल्कुल सही से रखिए कि अगर आप इसे पहने तो आसानी से पहन पाएं तो यहाँ पर थोड़ा समय पास में आ जाता हूँ और आपको और जादा पास से दिखाने की कोसिस करूँगा ताकि आपको सही तरीके से समझ में आए तो दोस्तों इसको हमेशा नीचे रखेंगे पतले वाले को यह मोटे वाले को हमेशा उपर आएगा और इधर जो बचना चाहिए है बहुत हथेली के बराबर बच जाए बहुत है इससे ज़्यादा मत बचाना बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी बाद में टाई जो बन जाएगी तो अब इसको क्या करना है यह हो गया इस तरह से ठीक है यह इधर यह इधर यह इसके उपर है अब आपको क्या करना है आपको इसको लेके अपने गले के अंदर से बाहर की तरफ लाना है ठीक है तो गले के अंदर कहां से करेंगे यह पकड़ा हमने और यह पकड़ा हमने अंदर और यह हम इधर ऐसे ले आए बाहर की तरफ लेके आना है आपको और बाहर की तरफ लेके आना है तो यहाँ पर बिल्कुल जोल जाल नहीं रहना चाहिए यानि पतला सा नहीं रहना चाहिए बिल्कुल इसको कसके लाईए यहाँ पर कसके लाना है और इस तरह से पकड़ लेना है यहाँ पर बिल्कुल भी हलका नहीं रहना चाहिए जोल जाल नहीं रहना चाहिए ठीक है तो यह हो गया तो यह हम अंदर से लेके आयेते इस साइड से अंदर की तरफ से लेके आयेते अब हमें इस साइड से अंदर की तरफ लेके आना है अब हमें इसे इधर ले आना है नीचे की तरफ से ही ऐसे पकड़ लेना है और इधर इसको इसको ऐसे ले आना है अब इसको भी एक बार अंदर से लाना है यानि एक बार दूसरी तरफ से लाना है इसका बड़ा दिहान लखना है कि पहली बार क्या था दूसरी बार क्या था य यहां पर फिर से हमने थोड़ा सा कसके पकड़ लिया कसके कसके पकड़ लीजिए वरना यहां पर लूज रह जाएगा ना तो बाद में बड़ी दिक्कत होगी तो यहां कसके पकड़ लिया अब हमें क्या करना है अब हमें हमने यहां से कसके पकड़ लिया तो अब हम यहां त पीछे की तरफ से लाना है, पीछे की तरफ से, पीछे की तरफ से, और यहां पर इसको हमें क्या करना है, यहां पर यह जो पीछे की तरफ आया है, यह आया है, इसको रखेंगे बीट में, बीच में करके इस साइड से निकालेंगे, यह, यह, ठीक है, यह हमने निकाला, और यह हमारी टाई हो गई तयार चीक है अब इसको हमें ऐसे निकाल लेंगे यह आपने टाई बांद ली पहली बार में मैंने बताया बहुत सारे तरीके हैं सबसे आसान तरीका आपको बता रहा हूँ तो यहाँ बहुत सारे तरीके हैं यह हो गई टाई हमारी रेडी अब देखिए यह सबसे आसान तरीका सबसे आसान तरीका बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होंगे टाई को बानेंगे और एक बार निकालके फिर सीधी तरफ से ले लेंगे यह एक तरीका है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगेगी और आप कम इसको पहले लिता हूँ दोस्तों कॉलर करी उपर कॉलर करी उपर और यहां पर इसको हमने जब भी हम ठाई को की जेंगे पीछे की तरफ से तो यहां नौ्ट का ज्यादा ध्यान लखेंगे ज्यादा कि नॉट का हम बिलकुल ध्यान दखेंगे और कभी भी बटन उपर बंद रखना है आपको बहुत सारे लोग बैलूने देते हैं जो मीटिंग में आते हैं कि यार गला भिच रहा है गला डव रहा है इसी लिए मैंने बंद रही किया बहुत डांट सुनते हैं वो लोग लेकिन टाई पहनने का मज़ा तभी है जब उपर का बटन बंद रखते हैं तो क्योंकि टाई तभी सही तरीके से आती है और आपकी जो लुकिंग होती है आप अगर उपर से बटन नहीं बंद करेंगे तो दूर से लगेगा कि आप मिलकुल अन प्रोफेशनल है और टाई पहनना और जब भी आप टाई पहनते हैं तो शर्ट कम से कम थोड़ी से बड़े कॉलर वाली लेनी है आपको जब भी आप टाई पहनते तो आपको शर्ट जो है थोड़ी से बड़े कॉलर वाली लेनी है यह मेरी बड़े कॉलर वाली नहीं है चोटी क्योंकि मैं इस पर टाई नही तो इसको डालेंगे इसके पीछे ताकि ये इसके साथ साथ ही जूले अब मैं आपको दिखा लेता हूं कोड़ा का इस अब से आसान तरीका चाही का मैंने आपको बता दिया है कि टाइप एहने के बहुत सारे तरीके हैं ये उन में से सबसे आसान है जो मुझे आसान लगता है ऐसे तो जुतनी भी तरीके हैं जिसको जो आसान लग जाए वो ही आसान है उसके लिए तो ये देखिए ये आप देख रहे हैं ये ठीक है आराम से बैठे हैं इंटर्व्यू में तो थोड़ा सा पीछे कर लेते हैं और बहुत सारे लोगों को टाई जो है गर्दन में भिषती है वो इसलिए है कि उन्होंने पहले कभी टाई पहनी नहीं है और उनकी जो शर्ट है वो टाई लाइक शर्ट नहीं है तो अपनी शर्ट थोड़ी सी टाई लाइक खरी दिये अगर अच्छी रेंज की शर्ट खरी देंगे थोड़ा सा महगी खरी देंगे तो टाई वाली हो जाएगी यानि उसके कॉलर भी बढ़े होंगे और उसका यह लुकुल ध्यान लखिएगा क्योंकि मैं अपने experience से बदा रहा हूँ क्योंकि स्टार्टिंग में हम तो टाई पैंते हैं नहीं थे और जब हमने जबाशती टाई पैंने स्टार्ट की तो हमारी शर्ट उस लाइक नहीं थी काफी दिनों बात हमें यह समझ में आया जा हमने उगली घुमाने की जगे होनी चाहिए पूरी गर्दन में उगली घुमाने की जगे होनी चाहिए तो यहां पर यह है अब मैं ऐसे ऐसे कुछ भी करूँगा यह मैं प्रैक्टिकल बदा रहा हूँ आपको कि अब कुछ भी करूँगा मेरी टाई यहीं पर रहगी अगर तो यह देखिए दोस्तों मैं आपको थोड़ा पास से दिखा देता हूं और यहां पजियों यह थोड़ा सा सिल्वट है यह आप ट्राइप प्रैस कर लीजिए यह काफी दिनों से रखी हुई थी तो यहां पे डब गई है आप प्रैस कर सकते हैं इसको और मैं आपको को पयाऒ दो आएं आप इस तरह कि नोट बन जायी है और टाई जब आपको निकालना है तो से यह पड़िये और विकत इस देसे यह रिए अगर आपको बार बार नहीं बांदी मानी है तो कई सरी टाई ऐसे ही लोग क्या करते हैं बांद के रख देते हैं और ऐसे दीरे से डालते हैं और पहन लेते हैं यह सबसे आसान तरीका बार बार टाई बांदे की ज़रूत नहीं पड़ती तो आप इसको ऐसे ही रख सकते हैं ठीक है इस तरह से जब दोना हो तो दो लीजि यह दिखिए यह आगी का इस्ता है इस तरह से तो मीर है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए चैनल को